दोस्तों, क्या होता है जब आपकी connecting flight मिस हो जाती है? जी हाँ, जब आप इंटरनेशनल ट्रैवल करते हो तो कई बार ऐसा होता है कि आपकी जो है वो डायरेक्ट फ़्लाइट नहीं होती है, connecting flight होती है। connecting flight इसलिए भी होती है, उसके कई रीज़न होते हैं। एक, अगर आप इंडिपेंडेंट ट्रैवल कर रहे हो खुद से तो आप पैसे बचाने के चक्कर में भी connecting flights बुक करते हो। connecting flight होती क्या है बता देता हूँ मैं आपको कि जो डायरेक्ट फ़्लाइट, जैसे हम इंडिया से यूएस जा रहे हैं तो हम डायरेक्ट फ़्लाइट हमें नहीं मिलती है या हम बुक नहीं करते हैं पैसे बचाने के चक्कर में, तो हम वाया जाते हैं। सपोज़ करो हम दिल्ली टू दुबई गए, दुबई से हम यूएस गए, ठीक है जी, तो ये होगी कनेक्टिंग। पहली फ़्लाइट हमारी दिल्ली टू दुबई और दूसरी दुबई से यूएस, तो वो यूएस जो दुबई से यूएस है वो कनेक्टिंग हो गई। तो कई बार यहाँ दो नहीं तीन तीन चार चार फ़्लाइट भी हो जाती हैं। अगर आदमी खुद से ट्रैवल करता है तो वो एक एक कनेक्टिंग बुक कर लेता है। बट अगर आपकी टिकट जो आपकी कंपनी ने बुक की है, सपोज़ करो आप seafarer हैं या आप किसी आईटी फर्म में काम कर रहे हैं, आप यूएस जा रहे हैं, तो हो सकता है आपकी कंपनी आपको दो से तीन connecting flight दे दे। तो अब यहाँ पे जो है पैसेंजर को दिक्कत हो जाती है। क्यों? क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि जो connecting flight की जो टाइमिंग रहती है ना, जैसे आप दिल्ली टू दुबई गए और दुबई से जो connecting flight मिलनी थी, तो उन दोनों में जो इस जो पहली फ़्लाइट की जो लैंडिंग टाइम है और उसका डिपार्चर टाइम है, उसमें केवल बहुत कम फ़र्क है। सपोज करो एक घंटे का फ़र्क है। तो दुबई में तो ये प्रॉब्लम आपको होगी नहीं, क्योंकि वहाँ बहुत अच्छा सिस्टम है और इमिग्रेशन भी वहाँ नहीं होगा, क्योंकि आपकी connecting flight है। तो आप जैसे ही लैंड करें एयरपोर्ट पे और आपको connecting flight मिल गई, आप यूएस के लिए आ गए। अब यूएस में जब लैंड किया आपने, तो सपोज करो आपने न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पे लैंड किया, ठीक है, एक नेवर्क करके है लिबर्टी, वहाँ आपने लैंड किया और आपको वहाँ से फिर वाशिंगटन जाना है, तो आपको एक और फ़्लाइट लेनी है। जी हाँ, लोकल, ठीक है, जो लोकल की फ़्लाइट होगी डोमेस्टिक, वो और लेनी है। तो आप जहाँ पे आपने नेवर्क जो लिबर्टी एयरपोर्ट है, नेवर्क जिसे कहते हैं, वहाँ आपने लैंड किया, तो वहाँ पे आपका इमिग्रेशन होगा। क्योंकि क्या होता है कि यूएस में जो फर्स्ट एयरपोर्ट पे आप लैंड करोगे वहाँ USA immigration होगा, और उसके बाद में फिर आप आपका वहाँ पे आपको लगेज भी पिकअप करना पड़ेगा, ठीक है, वहाँ कस्टम जो है आपका बैगेज वगैरह ये सब चेक करेंगे, ठीक है, तो ये सब होगा। तो दोस्तों यहाँ पे क्या-क्या रीजंस हैं आपकी फ़्लाइट जो connecting flight है छूटने के, जी हाँ, कैसे कैसे मिस हो सकते हैं, तो वही है इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखते रहिए। आप जो है कैसे अवॉइड कर सकते हो, जो जो परेशानियां आपके प्रॉब्लम्स आएंगी उसको कैसे सॉल्व कर सकते हो, तो ये सब चीज़ मैं इसमें डिस्कस करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, ये बड़ा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। मैं हूं सुनील यादव, आप देख रहे हो cruise wali Duniya. इस कंपनियों ने तो अपने पैसे बचा लिए आपको connecting flight देके, अब फंस गए हम और आप। अब होता क्या है कि आपको दे दी कनेक्टिंग, अब दो से तीन कनेक्टिंग मिल गई सपोज करो आपको, ठीक है। अब यहाँ रीज़न क्या क्या हो सकते हैं, मैंने बोला था हम रीज़न डिस्कस करेंगे। तो पहला रीज़न कि आपका जो जो फर्स्ट फ्लाइट है और जो दूसरी कनेक्टिंग है उसके बीच में टाइमिंग कम होना है, जैसे एक घंटा डेढ़ घंटा है। जो सपोज करो आपकी पहली फ्लाइट है जो है दिल्ली टू यूएस है, किसी भी एयरपोर्ट पे, पहला एयरपोर्ट जो होगा यूएस का, वहाँ इमिग्रेशन होना है, ठीक है। अब वहां पहुंचे आप इमिग्रेशन पे, इमिग्रेशन में ये लंबी लाइन होती है, ठीक है, बहुत सारी पूरी दुनिया से पैसेंजर आते हैं, काउंटर्स होते हैं नो डाउट, लेकिन उनका प्रोसीजर अलग है। आपने सुना होगा कि ये सेलिब्रिटी आई, ठीक है, चेकिंग के टाइम पे इमिग्रेशन वाले ने नंगा कर दिया, ये कर दिया। आपने बहुत पहली बार काफी सारा सुना होगा कि ये फलाने सेलिब्रिटी गए, उनको नंगा कर दिया, उनको होल्ड कर लिया एक घंटा दो घंटा। ये सच है, ऐसा होता है, ठीक है जी। उनको डाउट आया तो वो करेंगे, डिपेंड्स करता है आप कि, किस लिए जा रहे हो, बिजनेस पर्पज पे जा रहे हो, जॉब के लिए जा रहे हो, सी फेरर हो। सी फेरर को तो डेढ़ से दो घंटा बिठा के रखते हैं, एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा भी। जी हाँ, आप गए पहले तो आप लाइन में लगोगे, इतनी बड़ी लंबी लाइन है, वो लाइन खत्म होते होते आपके नंबर आते आते तीस से चालीस मिनट उधर ही लग जाएंगे। अब आपका जो गैप था ना connecting flight में, वो एक ही घंटा था या डेढ़ घंटा पकड़ के चलो, ठीक है। अब जो डेढ़ घंटा था वो आप पहुंचते पहुंचते चालीस पैंतालीस मिनट तो आपका वो काउंटर पे आने में लग गए, ठीक है। फिर काउंटर पे उसने क्या किया, आपको देखा, आपका पासपोर्ट देखा, और जैसे ही सी फेरर दिखा, मैं यहाँ एग्जाम्पल लिया मैंने, सी फेरर दिखा या ऐसी कंट्री से आदमी दिखा, सपोज करो आ, सीरिया से आया या किसी और ऐसी कंट्री से, पाकिस्तान से आया या फिर यमन से आया, ठीक है, या फिर भले ही आप किसी भी कंट्री से आए और उसके जॉब जॉब करने आया क्या आया, तो उनकी कुछ कैटेगरीज हैं। हो सकता है नाम, बहुत सारे नाम आपको पता होगा, मैं यहाँ कहना नहीं चाहूंगा, बट नाम अगर टाइटल देखा कि भाई उनको डाउट आया कि ये नाम है, बस होल्ड कर लेगा, ठीक है। फिर क्या करेंगे, आपको वो ऑन द स्पॉट क्लियर करके नहीं देंगे स्टाम्प मार के, वो क्या करेंगे, उनका एक और डिपार्टमेंट है वहां पे वो भेज देंगे, ठीक है। वो हो सकता है वन लेवल डाउन हो, टू लेवल डाउन हो, तो एक आदमी आपको एस्कॉर्ट करके लेके जाएगा स्पेशल ट्रीटमेंट के लिए, आपको एक जगह बिठाया जाएगा। सी फेरर्स के साथ हमेशा होता है, 99% होता है। मेरे साथ केवल एक बार ऐसा हुआ है कि मुझे डायरेक्ट काउंटर से क्लियर करके भेज दिया गया, अदरवाइज हर बार ऐसा होता है, मेरा डेढ़ डे, एक डेढ़ घंटा जो है वो वहां बर्बाद होता है। कहाँ, जो लाइन के बाद मैं चेक इन काउंटर पे गया, उसने जो है मेरा पासपोर्ट चेक किया, मुझे देखा, हाँ बोला वेट, और मुझको लेके जाएगा स्कॉट करके, और दूसरी जो टीम है वहां बिठा के आ जाएगा, वहां पासपोर्ट दे देगा। अब वो हम लोगों को बोलेंगे भाई आप यहाँ बैठो, ठीक है, वहां एक डेढ़ घंटा आराम से बैठ जाओ। वो क्या चेक करते हैं भगवान जाने, सिस्टम में चेक करते होंगे, आपकी प्रोफाइलिंग करते होंगे, ठीक है। इस पे ये क्या करते हैं, इस पे अगर आपको वीडियो चाहिए कि भाई इमिग्रेशन में क्या क्या क्वेश्चन पूछते हैं, क्या प्रोफाइलिंग होती है, क्यों होल्ड करते हैं एक से डेढ़ घंटा, क्या रीजन है, भीड़ नहीं होती है वहां, वहां ज्यादा से ज्यादा दस बारह लोग होते हैं, और दस बारह लोग यार पाँच पाँच मिनट में आप क्लियर करोगे तो भी हो जाएगा, ठीक है, तो एक घंटे में हो जाएगा, लेकिन पाँच मिनट लगते नहीं है यार, इमिग्रेशन कहाँ लगते हैं, ये दो मिनट का काम होता है।
ठीक है। तो ये वहाँ पे एक से डेढ़ घंटा लगता है। तो अगर आपको इस पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बताइएगा, ज़्यादा कमेंट आएंगे तो मैं वीडियो पक्का बनाऊंगा कि इमिग्रेशन में क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं USA immigration में seafarer के द्वारा। वो यार अनाउंसमेंट चालू हो गया था, शिप अनाउंसमेंट, तो मैंने वीडियो कट कर दी थी। तो मैं बात कर रहा था कि वहाँ पे होल्ड कर लिया आपको, ठीक है, चाहे आपका जो है आ, कुछ भी प्रोफेशन हो, चाहे आप seafarer हो या IT professional हो या और कोई जॉब है या फिर विजिट के लिए आए हो, कुछ भी है, वहाँ आपको होल्ड कर लिया गया। उसके बाद वहाँ पे क्वेश्चनिंग होती है, जी हाँ, क्वेश्चंस पूछते हैं, वहाँ पे बिठा के रखते हैं। और उसके बाद तब तक क्या हुआ, वो एक घंटा जो डेढ़ घंटा था ना, वो ज़्यादा हो गया, दो घंटे वहीं हो गए, ठीक है। दो घंटे होने के बाद में फ़्लाइट तो आपकी निकल गई, ठीक। एक रीज़न ये हो गया, टाइम कम था आपका, connecting flight के बीच में टाइम कम होना। दूसरा, इमिग्रेशन ने ज़्यादा देर आपको होल्ड किया, ठीक है। दो रीज़न तो ये हो गए। उसके बाद क्लियरेंस के बाद आप पहुंचोगे कस्टम पे, ठीक है। वहाँ एक कस्टम बैग, आप बेल्ट से अपना जो कन्वेयर बेल्ट्स होते हैं वहाँ से लगेज पिकअप करोगे और लगेज को ट्रांसफ़र पे डालना होता है, क्योंकि आपको ट्रांसफ़र हुआ है, connecting flight है, Transit flight है, ठीक है। वहाँ से उठाया आपने लगेज डाला और वहाँ पे लगेज के लिए वहाँ कस्टम ऑफिसर्स खड़े रहते हैं, वो एक्सरे मशीन में आपका लगेज डलवाएंगे, वो आपके दस से पंद्रह मिनट वहाँ ख़राब कर देंगे, ठीक है। दस मिनट एट दस नहीं पंद्रह बीस मिनट तो गए, क्योंकि दस मिनट तो मिनिमम आपको लगेज पिकअप करने में लगेंगे, ठीक है, मिनिमम दस, नहीं तो ज़्यादा भी लग जाता है, बीस मिनट आधा घंटा भी लग सकता है, ठीक है। उसके बाद जब वो लगेज पिकअप करोगे तो कस्टम ऑफिसर वहाँ प्रोफाइल करता रहता है किसको बुलाना है, ठीक है। तो वो यूएस वालों को तो जाने देते हैं, ठीक है। बाकी का जो एशियन वगैरह आया कोई तो पकड़ लिया उन्होंने आपका स्किन कलर देख के या जो भी है, ठीक है। <laughs> मैं ये नहीं कहना चाहूँगा, बट वो उनकी खुद की प्रोफाइलिंग है, वो किस हिसाब से करते हैं। वो करने के बाद आपको पकड़ के और रेंडमली डलवाते हैं, सबको नहीं, रेंडमली। अगर वहाँ कुछ लगा उनको तो निकलवाएंगे, कुछ फ़ाइन वाइन होगा तो फ़ाइन मार देंगे, ठीक है, नहीं तो आपको जाने देंगे। वहाँ अब ये आपका आधा घंटा यहाँ ख़राब हो गया, उसका फ़्लाइट तो निकल गई। फ़्लाइट निकलने के बाद आप चेक इन काउंटर पे पहुँचे, ठीक है, सॉरी जो गेट था आपका, जो भी गेट था वहाँ पहुँचे और आपने बोला ऐसे ऐसे मैं इस फ़्लाइट से ट्रैवल कर रहा था। उन्होंने बोला sir you already missed a flight, तो <laughs> आपकी फ़्लाइट तो गई, अब क्या करोगे? तो एक तो दो रीज़न तो ये हो गए, ठीक है। यहाँ से आगे हम कंटिन्यू करेंगे कि फिर आपको क्या करना है। उससे पहले एक रीज़न और बता देता हूँ मैं आपको। एक रीज़न ये है कि सब कुछ क्लियर हो गया, आप टाइम से आ गए, आपकी जो connecting flight के बीच में टाइमिंग थी काफ़ी, दो घंटे तीन घंटे थी, आपने सब कुछ क्लियर किया। हाँ, इसके बीच में सिक्योरिटी चेक भी होता है, ठीक है जी, हाँ, कस्टम के बाद सिक्योरिटी चेक भी होता है, वहाँ पे भी आपके दस पंद्रह बीस मिनट ख़राब होते हैं, दस पंद्रह मिनट तो मान ही लो आप, ठीक है। वो सब होने के बाद में आप गेट पे आ गए, गेट पे आए आप, और अभी मैंने बोला था कि वहाँ पता चला कि आपका फ़्लाइट चली गई, तो ये मैंने कहा कि बाद में बताऊंगा। उससे पहले क्या हुआ कि टाइम था, सपोज़ करो यहाँ पे टाइम है और आप बैठ गए, आप बैठ गए, आपने कहा यार दो घंटे बाकी हैं, आप इंटरनेट यूज़ करने लग गए, कान में हेडफोन लगाया और पता चले गेट नंबर चेंज हो गया। जी हाँ, मेरे साथ ऐसा हुआ, मैं टाइम से आया, सब कुछ हुआ, मैं बैठा और गेट नंबर चेंज हो गया। जबकि मैं पूछे बैठा था कि यहीं से जाएगी फ़्लाइट, बोला हाँ यहीं से जाएगी। मैं बैठ गया आराम से, अपना इंटरनेट यूज़ करने लग गया और अनाउंसमेंट नहीं हुआ। बट मुझे नहीं मालूम, मैंने पूछा कि you did not announce right that the gate has been changed, you did not say, I didn't hear any announcement. मैंने उनको बोला तो बोले no no sir you should check blah blah blah, पता नहीं क्या क्या बोल के गोलमोल कर दिया। जबकि अनाउंसमेंट मेरे हिसाब से तो हुआ नहीं, और अगर हुआ भी हो तो एक आध बार हुआ होगा, ठीक है। मुझे याद नहीं है कि मैंने हेडफोन लगाया था उस टाइम की नहीं था, बट मुझे इतना याद है शायद मैंने नहीं लगाया था, मैं खाली नेट यूज़ कर रहा था, ठीक है जी। तो मेरी फ़्लाइट मिस हो गई। अब अगली फ़्लाइट, हम फिर आ जाते उसी जगह पे, मिस हो गई सपोज़ करो, ठीक है। ये तीन रीज़न हो गए। अब यहाँ पे फ़्लाइट हो गई मिस आपकी कोई भी रीज़न की वजह से। अब आप गए काउंटर पे, काउंटर पे बोला कि भाई आपकी फ़्लाइट तो चली गई, कुछ नहीं हो सकता। तो आप क्या करोगे आप, अगर आप इंडिपेंडेंट ट्रैवल कर रहे हो अकेले, कोई कंपनी वंपनी नहीं, खुद से बुक की है, तो आपको फिर से पैसे भरने पड़ेंगे। यहाँ पे रीज़न अगर इमिग्रेशन है तो आपको जो है एयरलाइन जो है दूसरी जो फ़्लाइट है वो अलोकेट अलोकेट कर देगी, उसका बोर्डिंग पास इशू हो जाएगा और आप चले जाओगे। अगर इमिग्रेशन उसका रीज़न नहीं है तो अगर आपने मिस किया, जैसे मैं साइड में बैठा था, तो आपको पे करना पड़ेगा पक्का हंड्रेड परसेंट। या फिर आपकी जो पहली फ़्लाइट डिले हुई है अगर उसकी वजह से हुआ है तो आप वहाँ पे एयरलाइन का जो स्टाफ होगा उससे बात करो, इंफॉर्मेशन डेस्क जो भी होगी वो लोग दूसरी फ़्लाइट आपको दे देंगे। अब वो दूसरी फ़्लाइट कब है यार, मेरे मेरे साथ एक बार हुआ आठ घंटे के बाद थी, सोचिए आप, इतना ट्रैवल, अठारह घंटे तो वैसे ही लगते हैं यार इंडिया से यूएस के। अब अठारह घंटे ट्रैवल करने के बाद आप पहुँचे, फिर आठ घंटे और, छब्बीस घंटे हो गए। आठ घंटे के बाद फिर दो घंटे की फ़्लाइट है, फिर अट्ठाईस हो गए, अट्ठाईस तीस घंटे हो गए। तीस घंटे की जर्नी यार, वेरी टायरिंग है कि नहीं। तो ये सब चीज़ें अवॉइड कैसे करोगे, ये चीज़ें आपको अवॉइड करनी है। पहले तो आपकी जो connecting flight की जो टाइमिंग है ना, वो आपको ज़्यादा रखनी है। एक घंटे में कभी होता नहीं है, दो घंटा मिनिमम रखो आप। कई दो बार तो ऐसा हुआ है कि मैंने जो हंड्रेड मीटर की स्प्रिंट लगाते हैं ना, वैसे लगा के फ़्लाइट पकड़ी है, छूटी गई थी। दो बार ऐसा हुआ है मेरे साथ। तो ऐसा होता रहता है। तो आपको जो टाइमिंग है ना connecting flight की, जो पहली फ़्लाइट दूसरी फ़्लाइट की टाइमिंग है वो थोड़ी ज़्यादा रखनी है। अब मैं यहाँ पे एक चीज़ और भूल गया कि कभी कभी टर्मिनल भी अलग होता है, होता है ना, तो वो टर्मिनल जब अलग होता है तो तो क्या होता है कि ट्रेन एक टर्मिनल से जहाँ पे आपकी फ़्लाइट लैंड हुई है उस टर्मिनल से आपको ट्रेन पकड़नी होती है दूसरे टर्मिनल के लिए। अब वो ट्रेन पकड़ के भी दस पंद्रह मिनट लगते हैं कि नहीं लगते हैं? बिल्कुल लगते हैं। तो वो टाइम भी यहाँ पे आपका आप ऐड कर लीजिए इसमें। तो मिनिमम दो घंटा तो टाइम होना चाहिए एक फ़्लाइट से दूसरी फ़्लाइट के बीच में, ये ध्यान रखना। और दूसरा, जब भी आप कहीं बैठ के किनारे से आप अगर इंटरनेट यूज़ कर रहे हो, बात कर रहे हो घर पे, तो ध्यान ज़रूर रखें। जी हाँ, फ़्लाइट का छूटने के चांसेस होते हैं, बार बार चेक करें जाके, ठीक है जी, ध्यान रखें। यहाँ पे मैं आपको बता दूँगा, आपकी फ़्लाइट हो गई मिस और आप गए इन्फॉर्मेशन डेस्क पे, जो भी एयरलाइन से आप ट्रैवल कर रहे थे, सपोज़ करो अमेरिकन एयरलाइन से कर रहे थे या जो भी है इमिरेट्स से, वहाँ गए, आपने बोला मेरी फ़्लाइट मिस हो गई, ये ये रीज़न है। अब स्टाफ अच्छा हुआ तो तो ठीक है, बोलेगा ठीक है आओ, चेक करेगा और आपको बोर्डिंग पास दूसरा दे देगा नेक्स्ट फ़्लाइट का, ठीक है। उसमें फ़्लाइट भी बता देगा इतने इतने टाइम पे कौन सी चाहिए आपको, जो पहले वाली है दे देगा ऑफकोर्स। स्टाफ ठीक नहीं है, उसने बोला no no I can not do anything blah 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 blah, तब क्या करोगे आप? अगर आप खुद से ट्रैवल कर रहे हो तो आप पैसे वैसे क्रेडिट कार्ड वगैरह दे के ठीक है आप बुक कर लोगे। अगर आप कंपनी के थ्रू कर रहे हो, फिर अगर आप आईटी प्रोफेशनल हो या और कुछ है, होटल में, होटलियर होटल में काम करते हो या फिर आप सी फेरर हो, तो आपको क्या करना है, कंपनी को कॉल करना पड़ेगा, जो भी प्रोसेस जो भी प्रोसेस है आपका, किसको कांटेक्ट करना है, एजेंट को, जो भी है। तो अगर सी फेरर है तो यहाँ पे क्या करोगे आप कि सी फेरर जो है उनका जो क्रूज शिप है उनका एक पोर्टल होता है ऑनलाइन, वो ट्वेंटी फोर आवर्स चैट कर सकते हो आप उनसे, ठीक है जी। तो आप क्या करोगे, ऑनलाइन जाओगे, वाईफाई फ्री होता है ज़्यादातर, मतलब <laughs> एयरपोर्ट पे होता ही है, तो वहाँ आप ऑनलाइन जाओगे, ऑनलाइन जाने के बाद में आप चैट करोगे मेरी ऐसी ऐसी फ़्लाइट जो है हो गई है मिस, ठीक है जी, मुझे दूसरी फ़्लाइट चाहिए, और रीज़न बताओगे। तो आपको काफ़ी अच्छा सिस्टम है, थोड़ी बहुत देर लग सकती है, पाँच दस मिनट ऑनलाइन आने में, क्योंकि वो बिज़ी रहते हैं। तो वो लोग आप रिप्लाई करेंगे, आपकी डिटेल विटेल मांगेंगे और फिर आपको दूसरी जो है फ़्लाइट वो बुक कर देंगे ऑन ऑन द स्पॉट, तुरंत बुक करके देंगे। जो भी अर्लीस्ट फ़्लाइट होगी, जो पहली फ़्लाइट होगी वो आपको दे देंगे। लेकिन फ़्लाइट भी कभी कभी क्या होता है कि आप ऐसे रिमोट एयरपोर्ट पे पहुंच गए कि दिन में एक ही फ़्लाइट है <laughs> तब क्या करोगे? वैसे ऐसा कम होता है, एक ही फ़्लाइट है, बट अगर हो गया ऐसा तो सपोज़ करो आप पहुंच गए सुबह सात बजे, आठ बजे की फ़्लाइट थी एक घंटे बाद, और अगली फ़्लाइट शाम को आठ बजे है, बारह घंटे के बाद, फिर बारह घंटे आप पड़े ही रहोगे वहाँ पे, हालत ख़राब हो जाएगी आपकी। तो ये सब अवॉइड करने के लिए, ये सब ना हो तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखो जो मैंने बताया कि जो दो जो फ़्लाइट है उनकी बीच की जो टाइमिंग है वो ज़्यादा होनी चाहिए। क्रेडिट कार्ड वगैरह, पैसे वगैरह अपने साथ लेके आएँ, ठीक है, और टाइम वेस्ट ना करें उधर उधर। जैसी फ़्लाइट लैंड हो सबसे पहले आप अपना प्रोसेस पूरा करें, ठीक है, और उसके बाद गेट पे पहुँचें और वहाँ जाके कुछ जो भी करना है वो करें आप। आपको बताऊँ कि USA immigration की वजह से 99% connecting flights छूटती हैं। अगर इस पर वीडियो चाहिए, मैं फिर से कहना चाहता हूँ, तो कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो का लाइक किया करो ज़्यादा से ज़्यादा। मुझे पता है ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते हैं, मेहनत कर रहा हूँ, बट जितने लोग एटलीस्ट देखते हैं यार उतने लोग तो लाइक करो, थोड़ा सा मोटिवेट करो यार, मोटिवेशन मिलता है जिससे मैं और इसी टाइप के वीडियो बनाऊँ। तो रखो अपना ढेर सारा ख्याल, इस वीडियो में इतना ही। लव यू ऑल, जय हिंद।